नमस्कार, SPN9news में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर शहर में 28 अगस्त को ओम ऑर्नामेंट ज्वेलरी शॉप पर बदमाशों ने लूट की घटना को अंजाम दिया। दो बाइक सवार पर कम से कम पांच बदमाश शामिल थे और गन पॉइंट पर शॉप से एक करोड़ चालीस लाख रुपए की कीमत की ज्वेलरी और नकदी लूट कर ले जाते हैं। सभी बदमाशों के मुंह पर कपड़ा था, फरार हो जाते हैं, लेकिन सीसीटीवी कैमरे की मदद से पता चलता है कि पांच बदमाश नहीं बल्कि बारह बदमाश थे, जिसमें से एक ने सरेंडर कर दिया तो एक यानी कि मंगेश यादव का encounter कर दिया गया। encounter के तहत आरोप अब समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव उठाते हुए नजर आ रहे हैं। अखिलेश यादव ने कहा कि आखिरकार भारतीय जनता पार्टी जाति देखकर ही क्यों हमला करती है। अब ये पूरा मामला उत्तर प्रदेश में गर्मा चुका है। उत्तर प्रदेश में अब ये मामला मजिस्ट्रेट जांच की निगरानी में पहुंच गया है। सुल्तानपुर के जिलाधिकारी ने जांच के आदेश दिए हैं। अब इस पूरे मामले को लेकर देखा जाए तो इलाहाबाद हाई कोर्ट के वकील डॉक्टर गजेंद्र सिंह ने इसे लेकर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग में केस भी दर्ज करवाया था। ये पूरा मामला अब जांच की निगरानी में है। तो वहीं दूसरी तरफ अब आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह ने भी इस मुद्दे को उठाया है। उन्होंने ट्वीट के माध्यम से लिखा, भाजपा सरकार में encounter भी जाति देखकर हो रहा है। जब कोई अपराध जाति देखकर किया जाता है या कोई सरकार अपराधी को जाति देखकर encounter करे तो समझिए उसके पतन का समय आ चुका है। चाहे लखनऊ ताज होटल के सामने छेड़खानी का मामला हो या sultanpur loot कांड में encounter का, भाजपा सरकार ओबीसी समाज के लोगों के पीछे पड़ी हुई है। दलितों, पिछड़ों और ओबीसी के खिलाफ कार्रवाई करना भाजपा सरकार की प्राथमिकता बन गई है। इतना ही नहीं, जहां ये ट्वीट किया गया तो वहीं दूसरी तरफ एक और ट्वीट के माध्यम से आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद ने इस मुद्दे को उठाया। उन्होंने लिखा, सुल्तानपुर में जिस सोने की दुकान में दिन दहाड़े लूट हुई उसका नब्बे प्रतिशत सामान मिला ही नहीं है, सोना भी नहीं मिला, लेकिन वह वाही लूटने के लिए encounter कर दिया गया। आखिरकार व्यापारी का नब्बे प्रतिशत माल कहाँ गया? सब गोलमाल है। अब संजय सिंह ने इस मुद्दे को लेकर एक बड़ा खुलासा कर दिया है। अब देखना होगा कि इसमें क्या नया मोड़ आता है।